हेलो एवरीवन, राधे राधे। तो आज जो है गणपति बप्पा को विदाई करना है, तो कैसे विदाई करेंगे, पूजा कैसे करेंगे, उनकी अर्चना कैसे करेंगे। विदाई करने से पहले एक बाल्टी में आपको जल भर लेना है, थोड़ा सा आपको गंगा जल मिला लेना है, उसमें फूल, अक्षत, कुमकुम, हल्दी सब कुछ डालकर इस तरह से उनमें जो है विसर्जन करना है। उसके पहले जो है पूजा की प्रक्रिया आपको इस वीडियो में मिलेगी। गणपति बप्पा की विदाई करने के लिए अनंत चतुर्थी के लिए प्रातः काल तने और मन से पवित्र होकर भगवान श्री गणेश जी की पूजा करें और उस उसके उन्हें उनकी ही प्रिय चीज़ों से जैसे मोदक, नारियल, फल, फूल आदि अर्पित करने के बाद मित्रों के जाप एवं आरती भी कर सकते हैं। इस तरह से आप इनको विदाई की पूरी प्रक्रिया कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो पूजा शुरू कर दी है, उनको विदाई करने से पहले जो है जैसे डेली आप पूजा करते हैं उस तरह से आपको पहले पूजा कर लेनी है, दीपक आप पूजित कर लेनी है। यहाँ पर मैं जल जल से स्नान कराऊंगी, जैसे रोज़ हम पूजा करते हैं। तो कहीं कहीं जो है डेढ़ दिन में इनको विदाई किया जाता है, कहीं कहीं पाँच दिन, कहीं कहीं अनंत अनंत चतुर्थी के दिन विदाई किया जाता है। तो रिद्धि सिद्धि को स्नान कर दे, गणपति बप्पा को स्नान कराएं। ये जो छोटे वाले गणपति बप्पा है मंदिर में रहते हैं, तो इनको भी पूजा साथ में करते डेली। तो ये कि मैं गेंदे की माला पहना दूंगी। जैसे आप रोज़ पूजा करते हैं उसी तरह इनको रोज़ाना की तरह पूजा करना है। तिलक लगा लेंगे। तो रिद्धि सिद्धि है उनको भी पूजन कर लेंगे। तो रोज़ाना जैसे पूजा करते हैं उसी तरह ठीक आपको आज के दिन भी जैसे विदाई के पहले आपको पूजन करने हैं, जैसे रोज़ भोग लगाते हैं ठीक उसी तरह आज भी भोग लगाना है इनको। तो जो भी मोदक है तो मोदक या लड्डू, पेड़े, जो भी बर्फ़ी है आप भोग लगाएं, फल फूल के भोग लगाएं। तो जो भी फल है इनको अर्पित करें। दुर्वा भी आप ज़रूर चढ़ाएं, दुर्वा प्रिय इनका भोग सबसे पहले होता है। तो यहाँ पे मैंने सेब केले के भोग लगाए और मिठाई भी भोग लगाए हैं। तो लड्डू तो इनको सबसे ज़्यादा जो है प्रिय होती है। तो अब हम कर लेते हैं आरती। तो आरती करने के बाद इनको विदाई अच्छे से, अच्छे भाव से विदाई आपको देने हैं, ताकि जितने भी दुख दर्द हैं साथ में अपने ले जाएंगे, फिर अगले साल आएंगे। खुशी खुशी इनको विदा कीजिए पूरी परिवार के साथ।
अगर आपको छोटे अगर मूर्ति बैठाए हैं तो इसमें इस बर्तन में कर सकते हैं, यहाँ नहीं तो एक बाल्टी में या टब में आप ले लीजिए। इस तरह से जो है फूल डाल लीजिए, अक्षत, कुमकुम, हल्दी सब कुछ डालकर थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिएगा अगर घर का पानी जो है। तो यहाँ थोड़ा सा रह गया था पान का पत्ता जो है, पान, मीठा पान चढ़ाने के लिए रह गया था तो मिस्टेक हो गया, नहीं चढ़ा पाए तो बीच में थोड़ा सा शूट करने के बाद जो है इसी में ऐड कर दिए हैं तो माइंड ना कीजिएगा। तो यहाँ जो है पूजा उनको विदाई करने के बाद मैं फिर से ये दोबारा यहाँ आ गई क्योंकि कलश को और ये छोटे वाले गणपति को हिलाना है। तो चौकी जहाँ भी आप बैठाए हैं वहाँ पर आप हिला दीजिए। उसके बाद जो है रिद्धि सिद्धि जो बैठाए हैं उनको रख लीजिए लॉकर में या कहीं भी आप रखते हैं वहाँ रख सकते हैं लाल कपड़ा में बाँध। तो रिद्धि सिद्धि को लाल कपड़ा में बाँध के आपको रख लेना है। तिजोरी लॉकर में फल को आपको उठा लेना है, पूरे परिवार में वितरण करके खा सकते हैं। यहाँ देखिए गणपति छोटे वाले जो मंदिर में रखते हैं वहाँ रख देंगे और नारियल को उठा देंगे। नारियल को फोड़ के आप पूरे परिवार में खा सकते हैं। तो आप जो भी अक्षत चावल नारियल के नीचे बिछा कर रखे हैं तो उसमें थोड़ा सा चावल ऐड कर कर किसी को गरीब को दे सकते हैं ताकि एक समय का भोजन बना सके। नहीं तो आप कौवा चिड़ै को भी खिला सकते हैं या तो नदी में इनको डाल सकते हैं ताकि उस नदी में डालने के बाद मछलियाँ खा लें। तो इस जल का जो भी कलश का जो चावल है कहीं इधर उधर ना फेंकें। जल जो है पौधे में डाल देना है, तुलसी पौधे छोड़कर बाकी अन्य वृक्ष में डाल सकते हैं। इनमें जो भी सुपारी, कमलकट्ठा और सिक्के डाले हैं वो लाल कपड़ा में बाँध कर आप तिजोरी और लॉकर में रख सकते हैं पूरे साल तक। जल को आप पौधे में डाल दीजिए तुलसी पौधा छोड़कर। जितने भी अच्छा चावल पुष्प जो यहाँ चढ़ाए थे सबको भूमि में कर देना है, भूमि में गाड़ देना है ताकि नए प्लांट निकल सके, खाद भी बन जाएँगे। अगर तालाब में डालते हैं तो तालाब भी गंदे हो जाती है, इससे अच्छा है कि आप भूमि में कर दे तो काफ़ी अच्छा रहता है, खाद भी बन जाती है। तो इस तरह से मेरे रोज़ के जितने भी प्लांट के, जितने भी पुष्प के, जितने चढ़ाए हुआ भगवान जी का जितने भी रहते हैं, मैं इसी तरह हमेशा जो है करती हूँ। तो इधर उधर अगर नदी, तालाब या पोखर के किनारे विदाई कर कर रहे हैं तो कपूर से आरती कर लें। इसके बाद खुशी खुशी विदा करें गणपति जी को और विदा करते समय अगले साल आने की कामना करें। इसके साथ ही भूल चूक के लिए माफ़ी ज़रूर मांग सकते हैं। इस तरह से जो है, जो भी जितने दिन इनको पूजा पाठ किए हैं, जो भी भूल चुके हैं तो इसी समय जो है माफ़ी माफ़ी आपको मांग लेनी है। जो भी गलती हुई है, टूटी हुई है, जो भी कमी हुई है, सब क्षमा मांग लीजिए ताकि गणपति बप्पा आपको क्षमा कर दें। जो भी गलती भूल चूक हुई है तो इस समय ही आप अपने क्षमा को मांग लें और अगले साल आने की भी निमंत्रण दे दें कि खुशी खुशी विदा करते समय आपको अगले साल आने की भी निमंत्रण इसी साल जो है दे देना है। तो आई होप आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगी हो।